आज आपको कच्छा ग्यार्मी, इतिहास, अर्धिया दो, मैसो मटामिया, लेखन, कला और सहरी जीवन के बारे में पढ़ा चुका हूं और इसके आगे सहरी करण के लिए आवसक कारा कौन-कौन से होते हैं और सहरी करण का सूच पात इससे अनेक सहरों का विकास कैसे होता है, उसके लिए मुल्भूत आवसकता है क्या-क्या होती है, सहर का विकास, उसका संदर्दी करण और रहन-सहन कैसे होता है, इसके बारे में में आपको बतलाने जा रहा हूं कि कास्क कालिन सब्दाओं के दोरान सहरी करण का सूद्ध पात हुआ इससे अनेक सहरों का विकास हुआ मैसोपोटामिया के प्राचीनतम नगरों का उत्भव कास्यूग अर्थाद 3000 इसापूर में शुरू हो गया था इस सहरी करण के कि भूमका रही जिससे शहरों या कज़वों का विकास हुआ यह जानना आवसक है शहरी करण के लिए केवल प्रकर्तिक और वर्ता और खाद उत्पादन का उच इस्टर ही मूल कारत कार्दपी नहीं हो सकता शहरी करण के विभिन कार्कों की भूमका होती है जैसे उच उत् श्रम विभाजन और कुशल परिवहन व्यवस्ता अबर एक उच उत्पादक खेती शहरी करण की प्रकर्या एक दीर कालिन जटेल П्रकर्या प्रकर्तिक और वर्ता तथा खार्द स्पादन की उच इस्टर ही शहरी करण के कारक थे यदि इतिहास के क्रमिक विकास पर दिस्ती डालें तो देखेंगे कि समाज में स्रम विभाजन तथा विशेशी करण की प्रकिरिया उसी समय अस्टित में आना प्रारम होगी जब गाओं के लोगों ने खात पदातों का उत्पादन प्राकातिक उरुवर्ता के कारण अपनी आउसक्ता से अधिक करना प्रारम कर दिया होगा प्रारम में तो सभी लोग क्रसी विकास में लगे होंगे लेकिन अतिरिक्ट उर्वर्ता के कारण कुछ लोग अन्पदा कारणों को भी करने लगे होंगे इस प्रकात सहरी करण की दिशा में पहला कदम प्राकातिक औरोहर्था तथक्षाद उत्वादन का उस्थर ही रहा होगा यह भी निर्वाद है कि सहरी करण तभी संभव हो सकता है जब खेती में इतना उत्वादन होता हो जिससे सहर में रहने वाले की पूर्थी हो सके अध ये कहा जा सकता है जहां सहर का विकास होता है वहां की भूमी का उजाओ होना आउसक है मैसोपटामिया का सहर के रूम में विक्सित होना इसी का प्रणाम है सेकंड उर्द्योगों का विकास प्राशीन काल में उर्द्योगों का विकास शहरी करण के लिए एक आउसक शर्थ थी विभिन पकार के उर्द्योग के और शहरों में रहने वाले लोगों की विभिन आउसस्वां की पूर्थी नहीं करते थे बलकि विभिन्त पकार के मज़़ूरे एवकारीगरों की अजूइका का साधन बनते हैं वस्तुत शहरी जीवन में लोगों का एक साथ बशना तभी संभव है जब बड़ी संख्या में लोग क्रिशी कारों के अलावा अन्नकार उत्पादन कार में संगलन हो मैसमोटाविया का सहर के रूम में बिक्सित होना इसी का प्रमाण है तीसा उन्नत वैपार उन्नत वैपार भी सहरी करन का एक महात्पूर कारक है वैपार के माध्धम से ही गाओं में उपलत कच्चा माल खड़ान सहरों में पहुचता है और सहरों में तैयार होने वाला माल समगरी गाउं में पहुचता है यह तो भी मेस्व मुटाविया ख़दान संसादन बहुतायत में उपलग थे लेकिन वहाँ पर खनेच संसादन जैसे धातू और फत्तर का अभाव था दच्छड मेस्व मुटाविया में ओजार, महरे, आभूसान और पाठ आदी बनाने के लिए कोई धातू अपलग नहीं थी इसके अतरिक्त गाड़ियों के पहिये और नाव आदी बनाने के लिए अच्छी लकड़ी का अभाव था ये सारी बस्तुएं द्वारा ही प्राप्त हो सकती थी इसलिए ऐसा माना जाता है कि प्राचीन काल में मैसुर मठाविया के लोग अच्छी लकड़ी, तामबा, रांगा, सोना, चांदी, सीपी और विभिन प्रकार के फत्तर, आदी, तुड़की, इरान और खाड़ी पार के देशों से आयात करते थे इसके एवज में वे लोग मैसुर प्रटामिया से कपड़ा और किसी संबन्दी विभिन उत्पाद बड़ी मात्रा में विभिन देशों को निर्यात करते थे इन वस्यों के आयात निर्यात के आयात निर्यात से वेपारी संगटोनों का गठन हुआ, जिसके कारण सहरी करण का विकास हुआ लेखन कला का विकास, लेखन कला का विकास, शहरी करण के विकास के लिए लेखन कला की भूंका महात्पूर्ण होती है क्योंकि हिसाब किताब की व्यवस्ता के बेगर किसी प्रकार के व्यपार की प्रगती संबा नहीं निश्वंदे में सुमटिया में सहर के विकास के उद्या में लेखनकला के विकास ने महात्पूर्ण यूग जान दिया मेस्वपटावी में लेखन कला के विकास की चर्चा आवस आगे करेंगे पांटवा स्रम विभाजन शहरी करण के लिए सुववस्ति प्रसासनिक विवस्ता भी अतियावसक होती है सहरों में वैपार की प्रगर्धी के लिए और सुरच्छा की स्थावना कुसल प्रसासन दोरा ही संबा है कास यूग में जीवन देवा के लिए आवसक वश्चुऩों के अ अन्द वश्चुऩों के उठपादन मुख रूप से सासकवर्ठपर ही निरभष होते थे. सासक वर्ठ केवल कानून और व्यवास्टा का संचालन नहीं करते थे. अपत्तु समाजे वेवस्ता को स्रम्भ भाजन के माध्यम से नियंतित करते थे इसके परणाम सरूप साशक वर्क की सेन सक्ती में भी बिद्धी होने लगी स्रम्भ भाजन ने ही शहरी करण की गर्ती को वल पदान किया सहर में लोगों का एक स्टान्फ बशना तभी संभव हो पाता है जब अन्येक लोग विधित रोजगार जैसे धातुकार मोहर नक्साकसी तसासन मंदे से वा आदिकार में लगे हुए हो इस परशेव में सहरी करण में समाजिक संकतन का होना नितान्त आवसक है सहर के निर्मादाओं से प्राप्त करना असंभव होता है इसी प्रेकार कोई एक व्यक्ति सभी प्रेकार की वस्तियों के निर्माण में परमप्रगात नहीं हो सकता यही कारण है कि मैसोपोटामिया का सहरी करण हुआ वहाँ कुसल परिवहन व्यवस्ता सहरी विकास के लिए आवसक है प्रारमेक काल में समान धोने वाले पश्यों की पीत पर लाच कर अथ्वा वैल गाड़ी यों में भरका क्रिशी उत्पादरो या अन समान को ले जाना एक जठल कार था क्योंकि इन मार्ध्यमों से परिवहन में समय अधिक लगता था तथा खर्चा भी अधिक आता था इसकी अपिश्चकरत कांस काली इन समताव में जल परिवहन माल के आवागवन का एक स्रस्ता एव सुरच्छित सादन था खर्दान एव अन समानों नाव में भरकर जल मार से भेजा जाता था समान से भरी नाव नदी की धारा और वायू वेक के साथ चलती थी इसमें कोई अत्रिक्स व्यव भी नहीं होता था प्राचीन मेसो मटामिया की नहरे तथा प्राकरतिक जल धारा छोटी बड़ी बस्तियों के बीश समान के परिवहन का अच्छा सादन थी उन दिनों मोटो पिसामिया की फरत नदी वेफार के लिए विश्व मार का कार करती थी यही कारण था कि कुसल परिवहन मेसो मटामिया में प्रारामिक सहरी करण के विकास का महात्पून कारक सिर्द होई इसके बारे में मैंने आपको पढ़ाया है इस पार का आप लोग अच्छे से अध्यन करिए जो अभ्यास के कुस्चन है अभ्यास के फ्रस्न है उसको अच्छे से हल करिए और कोई समस्या कोई प्रॉलम होती है तो मेरे से संपड करे मैं आपका मार रशन करूंगा